नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel important MCQ by SANDEEP में। दोस्तों डीएलएड सेकेंड और फ़ोर्थ सेमेस्टर की तैयारी के क्रम में आज हम सामाजिक अध्ययन का एक टॉपिक लेकर आए हैं, धार्मिक और समाज सुधार आंदोलन। दोस्तों, ये जो टॉपिक है ये डीएलएड सेकेंड और फ़ोर्थ सेमेस्टर दोनों में अच्छे से आती है और इससे संबंधित प्रश्न भी आते हैं, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखें और इस टॉपिक को अच्छे से क्लियर कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। वीडियो को शुरू करने से पहले एक निवेदन है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी का निशान दबा लीजिए ताकि आने वाले सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिल जाए। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। यहाँ पर आप देख सकते हैं धार्मिक और समाज सुधार आंदोलन क्या थे। दोस्तों, 19वीं शताब्दी में हुए आंदोलनों ने भारतीयों को सामाजिक तथा धार्मिक चेतना से आंदोलित किया। इस कारण 19वीं शताब्दी को भारतीय इतिहास में सांस्कृतिक और बौद्धिक जागरण का काल कहा जाता है। दोस्तों, ये एक नंबर में प्रश्न आ चुका है कि किस शताब्दी को भारतीय इतिहास में सांस्कृतिक और बौद्धिक जागरण का काल कहा जाता है, तो वो शताब्दी थी 19वीं शताब्दी। तो यहाँ पर कौन-कौन से आंदोलन हुए हैं उनको स्टेप बाय स्टेप हम पढ़ेंगे और लास्ट में इससे संबंधित प्रश्नों को भी हल करेंगे। तो यहाँ पर जो पहला है ब्रह्म समाज। ब्रह्म समाज की स्थापना कब हुई थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, 20 अगस्त 1828 को राजा राम मोहन राय ने ब्रह्म समाज की स्थापना की। अब ब्रह्म समाज की स्थापना का जो उद्देश्य था वो भी पढ़ना जरूरी है, सीधा दो नंबर में प्रश्न आता है। ब्रह्म समाज की स्थापना का प्रमुख उद्देश्य हिंदू समाज की बुराइयाँ दूर करना, सभी धर्मों में आपसी एकता स्थापित करना और हिंदू धर्म को रूढ़ियों से मुक्त कर नया रूप देना था। ये ब्रह्म समाज का प्रमुख उद्देश्य था। तो यहाँ पर कुछ चीजें इंपॉर्टेंट है, जैसे ब्रह्म समाज की स्थापना कब हुई, किसने की और इसका प्रमुख उद्देश्य क्या था, ये सब आप पढ़ लीजिए। अगला जो है प्रार्थना समाज। प्रार्थना समाज अठारह सौ सड़सठ में बंबई में महादेव गोविंद रानाडे और आत्माराम पांडुरंग ने इसकी स्थापना की थी। प्रार्थना समाज की बात हो रही है। उन्होंने क्या किया? उन्होंने स्त्रियों की परतंत्रता, बाल विवाह, विधवा विवाह का निषेध, जातिगत संकीर्णता के आधार पर सजातीय विवाह, स्त्रियों की शिक्षा और उपेक्षा, विदेश यात्रा का निषेध आदि का विरोध किया। यहां पर उन्होंने मुख्यतः स्त्रियों के ऊपर काम किया। स्त्रियों की जो स्थिति थी उसको सुधारने के लिए उन्होंने काफी ज्यादा काम किए प्रार्थना समाज की स्थापना के माध्यम से। तो यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट है, अठारह सौ सड़सठ में बंबई में इसकी स्थापना हुई, किसने की? गोविंद रानाडे और आत्माराम पांडुरंग ने। अब अगला है आर्य समाज। आर्य समाज 10 अप्रैल 1875 को दयानंद सरस्वती ने मुंबई में आर्य समाज की स्थापना की। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कब की? 10 अप्रैल 1875 को, और किसने की? दयानंद सरस्वती ने मुंबई में की। अब आर्य समाज की स्थापना का जो उद्देश्य था वो था वैदिक धर्म को पुनः शुद्ध रूप में स्थापित करना, भारत को सामाजिक, धार्मिक और राजनीतिक एकता के सूत्र में बांधना तथा भारतीय सभ्यता और संस्कृति पर पड़ने वाले पाश्चात्य प्रभाव को रोकना। जो हमारी भारतीय सभ्यता और संस्कृति थी उस पर जो वेस्टर्न कल्चर यानी पाश्चात्य प्रभाव पड़ रहा था उसको रोकना स्वामी दयानंद सरस्वती इनका प्रमुख उद्देश्य था। अब बात करें, दयानंद सरस्वती ने एक मशहूर नारा है, वेदों की ओर लौटो। तो दयानंद सरस्वती ने वेदों की ओर लौटो नारा देते हुए वेदों को भारत का आधार स्तंभ बताया। इन्होंने अपनी पुस्तक सत्यार्थ प्रकाश के माध्यम से विभिन्न धर्मों में व्याप्त अंधविश्वासों और रूढ़ियों का खंडन किया। तो यहाँ पर यह भी प्रश्न उठता है कि वेदों की ओर लौटो किसने नारा दिया? तो इसका उत्तर है दयानंद सरस्वती। सत्यार्थ प्रकाश किसकी पुस्तक है? तो इसका भी उत्तर है स्वामी दयानंद सरस्वती। तो ये आप समझ गए। अब आगे देखते हैं रामकृष्ण मिशन। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? तो रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद में अठारह सौ सत्तानवे में अपने गुरु के नाम पर रामकृष्ण मिशन की स्थापना की। इनके गुरु का नाम था रामकृष्ण परमहंस। तो अठारह सौ सत्तानवे में स्थापना की स्वामी विवेकानंद ने की और किसके नाम पर की? अपने गुरु रामकृष्ण परमहंस के नाम पर की। उन्होंने सामाजिक दृष्टि से समाज सेवा और नारी सम्मान को महत्व दिया, छुआछूत का कटु विरोध किया। स्वामी विवेकानंद राष्ट्रीयता के पोषक थे। भारत के नवजागरण में विवेकानंद का बहुत बड़ा योगदान था। तो रामकृष्ण मिशन से कितने क्वेश्चन बन सकते हैं यहाँ पर आपने देख लिया कि उनकी जो उनका सिद्धांत क्या था, ठीक है, और उन्होंने कब इसकी स्थापना की, किसने स्थापना की, किसके नाम पर की, सब कुछ क्लियर हो गया। आगे देखते हैं थियोसोफिकल सोसाइटी, इससे संबंधित हर बार एक प्रश्न पूछा जा रहा है। इसकी स्थापना 1875 में संयुक्त राज्य अमेरिका में मैडम एच पी ब्लावात्स्की और कर्नल अल्काट ने की। कहां पर की? संयुक्त राज्य अमेरिका में। कब की? 1875 में की। और किसने की? मैडम एच पी ब्लावात्स्की और कर्नल अल्काट ने। अब बात करें इसका जो भारत में मुख्यालय खोला गया, कब खोला गया? 1886 में मद्रास में थियोसोफिकल सोसाइटी का मुख्यालय खोला गया। और कर्नल अल्काट की मृत्यु के बाद श्रीमती एनी बेसेंट इसकी अध्यक्ष बनी। यह भी क्लियर होना चाहिए। अब बात करें कि जो इसका भारत में प्रचार प्रसार किसने किया था, तो वो भी एनी बेसेंट जी ने ही किया था। और एनी बेसेंट जी से संबंधित भी कुछ बातें हैं। इनकी जो प्रमुख उपलब्धि थी कि बनारस के सेंट्रल हिंदू स्कूल की स्थापना की थी। अब बात करें थियोसोफिकल सोसाइटी का जो सिद्धांत है वो क्या है? यह लोग पुनर्जन्म और कर्म में विश्वास करते थे। उन्होंने आत्मा के पुनर्जन्म के सिद्धांत को माना और मानव को व्यापक बंधुत्व की भी शिक्षा दी। तो ये इनका सिद्धांत था थियोसोफिकल सोसाइटी का। ये जो मुख्यतः था ये पुनर्जन्म और कर्म में विश्वास रखते थे।
आगे देखते हैं मुस्लिम सुधार आंदोलन। 19वीं सदी में इस्लाम धर्म में विद्यमान कुरीतियों को दूर करने के उद्देश्य से अनेक मुस्लिम सुधारवादी आंदोलन अस्तित्व में आए। जैसे अभी तक आपने देखा हिंदूवादी सुधार आंदोलन थे, अब मुस्लिम सुधार आंदोलन भी 19वीं शताब्दी में ही किए गए। इसीलिए 19वीं शताब्दी को सांस्कृतिक बौद्धिक जागरण काल कहा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर जो पहला है अलीगढ़ आंदोलन। सर सैयद अहमद खां के नेतृत्व में चलाए गए आंदोलन को अलीगढ़ आंदोलन कहा गया। सर सैयद अहमद खान की धारणा थी मुसलमानों के धार्मिक और सामाजिक जीवन में केवल आधुनिक पाश्चात्य वैज्ञानिक ज्ञान और संस्कृति को ग्रहण करके ही सुधार लाया जा सकता है। यानी जो मुसलमानों में कुरीतियां थीं, उनका जो स्तर नीचे था, सर सैयद अहमद खान ने कहा था कि अगर उसको ऊंचा उठाना है तो आधुनिक पाश्चात्य वैज्ञानिक ज्ञान और संस्कृति को ग्रहण करके ही उसमें सुधार लाया जा सकता है। इसीलिए आधुनिक शिक्षा को बढ़ावा देना जीवन भर उनका सर्वप्रथम काम रहा। उन्होंने आधुनिक शिक्षा को ही अडॉप्ट करने की हमेशा सोची। उन्होंने अनेक शहरों में स्कूलों की स्थापना कराई और अनेक पाश्चात्य पुस्तकों का उर्दू में अनुवाद कराया। अठारह में सर सैयद अहमद खान ने साइंटिफिक सोसाइटी की स्थापना की। यहां से भी प्रश्न उठता है कि अठारह साइंटिफिक सोसाइटी की स्थापना कब और किसने की? तो साइंटिफिक सोसाइटी की स्थापना अठारह में सर सैयद अहमद खान ने की। 1875 में अलीगढ़ में पाश्चात्य विज्ञान और संस्कृति के प्रचारक के रूप में मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की भी स्थापना की 1875 में अलीगढ़ में, और इसी को बाद में अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के नाम से जाना जाने लगा। ठीक है, तो ये चीज क्लियर हो गई। अब बात करें दूसरे आंदोलन की, बहावी आंदोलन। मुसलमानों की पाश्चात्य प्रभावों के विरुद्ध सर्वप्रथम प्रतिक्रिया जो हुई उसे बहावी आंदोलन के नाम से जाना जाता है। जब सर सैयद अहमद खान ने क्या किया, मुसलमानों के ऊपर पाश्चात्य प्रभाव डालना शुरू किया, क्योंकि उनका मानना था कि अगर मुसलमानों का स्तर उठाना है तो पाश्चात्य की संस्कृति हमें अपनानी पड़ेगी। उसके बाद जब बहावी आंदोलन हुआ, मुसलमानों की जो पाश्चात्य प्रभाव के विरुद्ध सर्वप्रथम जो प्रतिक्रिया हुई उसे बहावी आंदोलन के नाम से जाना जाता। वास्तव में यह पुनर्जागरणवादी आंदोलन था। शाह वली अल्लाह 18वीं शताब्दी में भारतीय मुसलमानों के वह प्रथम नेता थे जिन्होंने भारतीय मुसलमानों में हुई गिरावट पर चिंता व्यक्त की थी। यह भी एक बार प्रश्न आ चुका है कि 18वीं शताब्दी में भारतीय मुसलमानों के वह कौन से नेता थे जिन्होंने भारतीय मुसलमानों में हुई गिरावट पर चिंता व्यक्त की, तो वो थे शाह वली उल्लाह।
उन्होंने मुसलमानों के रीति रिवाज तथा मान्यताओं में आई कुरीतियों की ओर ध्यान दिलाया। तो ये था बहावी आंदोलन। बात करें देवबंद आंदोलन की, तो मुसलमान उलमा ने जो प्राचीन मुस्लिम विद्या प्राचीन मुस्लिम विद्या के अग्रणी थे, देवबंद आंदोलन चलाया था। जो मुसलमान उलमा थे उन्होंने देवबंद आंदोलन चलाया था। इसका प्रमुख उद्देश्य मुसलमानों में कुरान और हदीस की शुद्ध शिक्षा का प्रचार प्रसार करना था। तो यहाँ पर यह भी एक प्रश्न उठता है, यहाँ पर कौन सा आंदोलन था जिसका प्रमुख उद्देश्य मुसलमानों में कुरान और हदीस की शुद्ध शिक्षा का प्रसार करना था? मोहम्मद कासिम ननौतवी तथा रशीद अहमद गंगोही ने देवबंद में देवबंद आंदोलन अंग्रेज विरोधी आंदोलन था। ये जो देवबंद आंदोलन था ये अंग्रेज विरोधी आंदोलन था। देवबंद स्कूल में अंग्रेजी शिक्षा व पाश्चात्य संस्कृति पर पूर्ण प्रतिबंध था। जहां एक तरफ सर सैयद अहमद खां पाश्चात्य संस्कृति को बढ़ावा दे रहे थे, वहीं दूसरी तरफ अन्य जितने भी मुसलमानी नेता थे वो पाश्चात्य संस्कृति का विरोध कर रहे थे। इसीलिए जो देवबंद स्कूल था वहां पर अंग्रेजी शिक्षा और पाश्चात्य संस्कृति पर पूर्ण प्रतिबंध था। अब बात करें अहमदिया आंदोलन की। अहमदिया आंदोलन अठारह सौ नवासी ईस्वी में मिर्जा गुलाम अहमद ने किया। यहां पर प्रश्न उठता है, अहमदिया आंदोलन किसने चलाया? तो मिर्जा गुलाम अहमद ने चलाया। कब चलाया? अठारह सौ नवासी ईस्वी में। इस आंदोलन का प्रमुख उद्देश्य मुसलमानों में आधुनिक बौद्धिक विकास के संदर्भ में धर्मों के उपदेश और नियमों को उदार बनाना था। मिर्जा गुलाम अहमद पश्चिमी उदारवादी ब्रह्म विद्या तथा हिंदुओं के धार्मिक सुधार आंदोलन से अत्यधिक प्रभावित थे। ये जो मिर्जा गुलाम अहमद जी थे वो हिंदुओं के धार्मिक सुधार आंदोलन से अत्यधिक प्रभावित थे। तो ये आपके हो गए मुस्लिम सुधार आंदोलन। अब इनसे संबंधित जो प्रश्न बनते हैं वो आप यहां पर देख सकते हैं। यहां पर जो पहला प्रश्न है, ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की? ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की? तो ब्रह्म समाज की स्थापना की थी राजा राम मोहन राय ने। बात करें प्रार्थना समाज की स्थापना कहां हुई थी, तो प्रार्थना समाज की स्थापना कहां हुई थी? वो बंबई में हुई थी। बात करें कि अहमदिया आंदोलन कब प्रारंभ हुआ, तो अहमदिया आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? तो ये अहमदिया आंदोलन अठारह सौ नवासी ईस्वी में। ये कौन थे? ये आंदोलन शुरू किया था मिर्जा गुलाम अहमद ने। अब बात करें आर्य समाज की स्थापना कहां हुई थी, कहां की बात हो रही है, आर्य समाज की स्थापना कहाँ हुई थी? तो अभी हमने आर्य समाज के बारे में पढ़ाया था, आर्य समाज की स्थापना बंबई में हुई थी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आर्य समाज की स्थापना 10 अप्रैल 1875 को दयानंद सरस्वती ने मुंबई में आर्य समाज की स्थापना की थी। तो इस तरह आपने देखा कि कुल मिलाकर जितने भी प्रश्न इससे बनते हैं वो तो आप समझ ही गए होंगे, और कुछ प्रश्न मैंने आपको करके भी दिखा दिए। तो यहाँ पर आपके लिए जो प्रश्न है वो भी आप सुन लीजिए। आज का प्रश्न है, देवबंद आंदोलन किसके विरोध में था? अंग्रेजों के, हिंदुओं के, मुसलमानों के या इनमें से कोई नहीं?
तो यहाँ पर जो सही उत्तर है इसका नीचे आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। और दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और डीएलएड 4th semester का अगर आप मैथ का कोर्स पढ़ना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप वहां से जाकर डीएलएड 4th semester का मैथ का कोर्स पूरा कर सकते हैं। डीएलएड 2nd semester का पूरा कोर्स नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप वहां से उस कोर्स को पढ़ सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे का निशान जरूर दबाएं। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।